हे गाइस, देखो रिलायंस ने पार्टनरशिप किया है एक ऑटो कंपनी के साथ, जो कि हम बोल सकते हैं कि एक अच्छी खबर हो सकती है, क्योंकि आजकल के डेट में अगर आप देखोगे तो ऑटो सेक्टर में भी बहुत ज़्यादा इनोवेशन हो रहा है। इनोवेशन मतलब पहले क्या होता था कि सब कुछ डीजल पेट्रोल, बस डीजल पेट्रोल। आजकल के डेट में इतने सारे अल्टरनेटिव ऑप्शन आ चुके हैं, इतने सारे ऑप्शन आ चुके हैं कि भाई कौन सा बेस्ट वे है। लोग सोचते हैं ईवी, हाँ ईवी भी एक अच्छा अच्छा है फ्यूचर के लिए, लेकिन फिर भी देखो मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप और ज़्यादा इनोवेट करने की कोशिश करते हो तो ईवी से भी अच्छा ऑप्शन मिल सकता है। पहले क्या होता था कि बटन वाले फ़ोन होते थे, है कि नहीं, जिसमें केवल अलार्म वगैरह हुआ करता था, बस आप टाइम देख सकते हो, कॉल कर सकते हो। उसके बाद और भी चीज़ें उसमें ऐड होना स्टार्ट हुआ कि आप म्यूज़िक भी कर सकते हो, म्यूज़िक भी आप सुन सकते हो। फिर और चीज़ें ऐड होना स्टार्ट हुआ, कैमरा, मेमोरी कार्ड, बहुत सारी चीज़ें। फिर मेमोरी कार्ड का ही सिस्टम हटा दिया गया, देखो इतना ज़्यादा इनोवेट हो गया। फिर स्क्रीन टच, तो क्या हुआ डेली आज के डेट में भी आ, मतलब इंडिया इनोवेट करता जा रहा है, तो ईवी से भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो ये सारी चीज़ों में आ, मान लेते हैं कि अगर आप पेट्रोल से चलते हैं तो हो सकता है कि पेट्रोल अगर आप एक लीटर लेते हो तो आप पाँच किलोमीटर चल जाते हो, लेकिन अगर इलेक्ट्रिक ईवी लेते हो, इलेक्ट्रिक व्हीकल लेते हो तो हो सकता है कि आप मान लेते हैं पाँच की जगह आप हो सकता है कि आठ किलोमीटर चले जाओ। लेकिन अगर आप और भी बहुत सारे बेटर ऑप्शन है उसको अगर आप चूज़ करते हो तो हो सकता है कि आप दस किलोमीटर भी चले जाओ। सेम टाइम उतना जो आपका कॉस्ट होता है ना उतना ही लगेगा, लेकिन आप डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर पाओगे। सबसे पहले मैंने सोचा कि आपको प्रूफ के तौर पे दिखा दूं, आप इंटरनेट में सर्च मार सकते हो, आप देख सकते हो रिलायंस का यहाँ पर पूरी तरीके से लोगो देखने को मिला। कंपनी का नाम यहाँ पर देख लीजिए, अशोक लेलैंड, देख लीजिए। अब अशोक लेलैंड और रिलायंस ने दोनों ने साथ में पार्टनरशिप किया है और ये लोग ट्रक बनाएंगे, और ट्रक बनाएगा अशोक लेलैंड, ट्रक बनाएगा और रिलायंस को सप्लाई करेगा। आपको पता है कि पूरे इंडिया में, इंडिया के कोने कोने में, मैंने आप भरोसा नहीं करोगे, जहाँ पर इंसान नहीं रहते हैं, बहुत कम इंसान रहते हैं, पहाड़ी इलाका है, मतलब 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 जाने में भी डर लगेगा वहाँ पर एनिमल, मतलब आप आपने सुना होगा ना मूवी, आप लोगों ने देखा होगा मूवी कि रास्ते में जा रहे थे शेर आ गया करके, ऐसे ऐसे जगह पे रिलायंस ने अपना पेट्रोल पंप बना रखा है। पेट्रोल पंप ऐसे ऐसे जगह में रिलायंस वहाँ पहुँचना चाहता है जहाँ दुनिया नहीं पहुँचती है। समझ रहे हो ना, प्रॉफिट तो करना ही है, लेकिन अपना दबदबा इतना बना देना है कि भाई सामने वाला देख के डर जाए। समझ रहे हो ना, जहाँ पर मतलब जो चीज़ नहीं पहुँच पाती है वहाँ पर रिलायंस पहुँचने की कोशिश करता है यहाँ पर। इसके बाद आगे में भी यहाँ पर पिक्चर लगाया गया है, देख लीजिए रिलायंस और अशोक लेलैंड दोनों मिल के यहाँ पर जो है हेवी ड्यूटी, मतलब आप देखोगे जो हेवी हेवी ट्रक वगैरह होते हैं ना, हेवी ट्रक मतलब हेवी व्हीकल्स वगैरह होते हैं जो बहुत ज़्यादा मतलब कि उनको एनर्जी चाहिए होता है, उसमें उनका जो पावर होता है, हॉर्स पावर मतलब बुल पावर, इस तरीके से उनका कुछ होता है। तो वहाँ पर ये लोग जो है ना कि भाई हाइड्रोजन से चलाएंगे, ये भाई हाइड्रोजन आपको बताया जा रहा। कॉस्ट इफेक्टिव मतलब बहुत ज़्यादा इसमें मैं आपको बोलूँगा कि आपका पैसा बचेगा यहाँ पर। और यहाँ पर आपको पता होगा कि भाई मोदी जी ये सभी चीज़ों को उद्घाटन करने में मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं कि भाई, क्योंकि ये इससे क्या होगा कि दुनिया में थोड़ी बहुत इवेल्युएशन देखने को मिलेगा। और ये लोग दोनों ही मेहनत कर रहे हैं साथ में। Ashok Leyland along with RIL has been developing this unique technology over the past year. ये लोग, ये दोनों मतलब रिलायंस इंडस्ट्री भी अगर आप देख रहे हो तो हाइड्रोजन को दुनिया में काफ़ी ज़्यादा पैसा भी खर्च कर रहा है और डेवलप करने की भी कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर मतलब दोनों अगर साथ में मिल जाते हैं तो हो सकता है कि देखो हमें क्या करना है कि देखो नहीं हमें रिलायंस को आगे लेके जाना है, नहीं हमें अशोक लेलैंड को लेके जाना है, नहीं मारुति को, हमें अपने देश को आगे लेके जाना है। तो गवर्नमेंट सोचती है कि भाई दोनों चीज़ को अगर हम मिला देते हैं तो हो सकता है कि हम जल्दी आगे चले जाएँ। ये भी होता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, तो आप सुना ही होगा ये। ये देख लीजिए कुछ नमूना यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। ये इतना ताकतवर है कि मतलब भाई मतलब जो डीजल पेट्रोल है उनसे भी एक कदम ही आगे चल रहा है। गवर्नमेंट ने इसको मतलब लॉन्च कर दिया है। और उसके साथ साथ इनका जो क्या बोलते हैं ना, पिकअप चेक किया जाता है, पिकअप कि भाई दोनों को अगर एक साथ चलाते हैं डीजल वाले और तो ये दोनों में से कौन आगे निकलता है। तो देख लीजिए डीजल वाला अभी भी पीछे है और उससे पहले ये निकल गया करके। और ये आपको पता होगा कि रिलायंस इंडस्ट्री ऑलरेडी जो है ग्रीन एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करने के लिए तैयार है और इनका खुद का पेट्रोल पंप की तरह वहाँ पर जो है ग्रीन हाइड्रोजन में आपको देखने को मिलेगा। और ये दोनों अगर कंपनी आपस में मिल जाती है तो इंडिया का सबसे बड़ा रिसर्च एंड डेवलपमेंट कंपनी ये लोग बन जाते हैं आपस में इंडिया का। तो इससे क्या हुआ कि भाई एक बहुत बड़े लेवल में काम कर पाएंगे और काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रक भी बना पाएंगे। और हालांकि इनका अगर आप देखोगे तो ये बैटरी वाले से ये थोड़े जो इनका बैटरी बहुत ज़्यादा वेट भी होता है और ये वेट नहीं होता, ये थोड़ा हल्का होता है और इसको चार्ज करने में भी ज़्यादा टेंशन नहीं होता। चार्ज करने के लिए आपको टाइम भी लगेगा। इसको क्या करना है कि नॉर्मल पंप के पास जाना है, जैसे पेट्रोल भराते हो उस तरीके से आपको भराना है और जैसे आप चल देना है, तुरंत चल जाना। और ये सारी चीज़ें जो है इंडिया में खुद अवेलेबल है। और हालांकि इंडिया इस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहा है, एक्सपोर्ट मतलब सो, सोचिए इम्पोर्ट नहीं एक्सपोर्ट, हम खुद ही इसको दूसरों को दे रहे, इतना पावर है। तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं देखने को। तो अशोक लेलैंड है जिसने पार्टनरशिप किया है, हालांकि टाटा ग्रुप में भी ये सारी चीज़ें डेवलप की जा रही है। ऑल टाइम हाई पेज भी चल रहा है स्टॉक स्टॉक और पिछले अगर एक सालों से देखोगे तो भाई कोई गिरावट देखने को नहीं मिला, मतलब एकदम अपने लेवल को बना के चल रहा। बस अशोक लेलैंड को एक मौका चाहिए भागने के लिए और मौका मिला तो भाई ये भागने के लिए भी तैयार है। यहाँ पर हेवी व्हीकल्स में, बस वगैरह में है तो बहुत सारी कंपनी, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे तो अशोक लेलैंड के ही हेवी व्हीकल्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे, ये है। और बसेस वगैरह इंडिया में भी है और इंडिया के बाहर में भी है। तो अशोक लेलैंड का प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है। ये बहुत सारे टाइप के ट्रक वगैरह बनाते हैं, अगर आप देखोगे तो बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। कंपनी का बैलेंस शीट अगर आप देखते हो तो कंपनी के पास रिजर्व देख लीजिए सेवन थाउजेंड करोड़ का है। हर बार कंपनी का रिजर्व बढ़ता जा रहा है। कंपनी का रिजर्व एट थाउजेंड करोड़ का हो चुका था, फिर कम हो चुका है। हो सकता है कंपनी ने कहीं इस्तेमाल किया होगा पैसा, लेकिन फिर भी कंपनी के पास रिजर्व सेवन थाउजेंड करोड़ का है, जो कि बहुत ज़्यादा है।
लॉन्ग टर्म बोरिंग 2850 करोड़ का है, ठीक है। हो सकता है कि कंपनी बोरिंग लेके कुछ बड़ा काम करने की कोशिश कर रही हो, लेकिन शॉर्ट टर्म बोरिंग में कंपनी के पास 1700 था, 1100 किया, फिर 656 किया, तो हो सकता है कि कुछ डेट कंपनी कर, आ, कम भी कर रही है, कहीं कुछ बढ़ा भी रही है। अब कैश के मामले में देख लेते हैं, तो यहाँ पर कैश बताया जा रहा है 1046 करोड़ कैश है कंपनी के पास। ट्रेड रिसीवेबल जो है 3100 करोड़ का ट्रेड रिसीवेबल भी आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो ये है अशोक लेलैंड, आपको डिविडेंड भी देती है कंपनी, लॉन्ग टर्म में आपको फ़ायदा भी देती है। आज के रेट में भी देखोगे तो भाई 40 परसेंट तक का डिलीवरी उठाया गया है, और अगर आप चाहो तो ऐसे ध्यान रख सकते हो। आने वाले दिनों में और भी कोई इनोवेशन होता है, ग्री ब्लू ओशन की तरह कंपनी अगर काम करती है तो और भी बड़ा आपको बेनिफिट देखने को मिल सकता है। केवल एक छोटा सा मतलब दो चार रुपये में ये स्टॉक का प्राइस स्टार्ट हुआ था और आज कहाँ से कहाँ चला गया। देखिए, और ज़्यादा जानकारी लेने की कोशिश कीजिए और सही रहेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री रहेगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री रहेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।